नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। इलेक्शन अपडेट्स में आपका स्वागत है। कुल मिलाकर देखें तो इंडिया गठबंधन और एनडीए के बीच बहुत ज़्यादा सीटों का फासला नहीं है। इंडिया गठबंधन जहां 235 सीटों के आसपास है, तो वहीं एनडीए गठबंधन को 290 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या एनडीए गठबंधन में नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू बने रहेंगे? ऐसा इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि इनका इतिहास देखें तो ये पलटी मारने में एक्सपर्ट हैं, इसलिए शायद इनको लेकर सबसे ज़्यादा चर्चाओं का दौर जारी है। ऐसे में एक चर्चा ये भी है कि क्या प्रधानमंत्री Narendra modi एक बार फिर से शपथ नहीं लेंगे? क्या मोदी की जगह भाजपा किसी और को आगे करके प्रधानमंत्री के रूप में पेश कर सकती है? क्योंकि इस बार पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिली है और उसे सहयोगियों के सहारे कहीं ना कहीं सरकार चलाने होंगे। इस तरह की चर्चाएं ज़बरदस्त तरीके से फिलहाल तैर रही हैं। हालांकि प्रधानमंत्री Narendra modi ने ट्वीट कर आभार जताया है जनता का, क्योंकि जनता ने एनडीए को लगातार तीसरी बार बहुमत दी है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि हम अच्छे कार्यों को जारी रखेंगे। इससे ये कहीं ना कहीं इस बात को बल मिल रहा है कि प्रधानमंत्री के रूप में एक बार फिर से Narendra modi शपथ ले सकते हैं। कुल मिलाकर देखें तो अलग-अलग तर-, तरह की चर्चाएं हैं, लेकिन मोदी सरकार के कई मंत्री हैं जो चुनाव हार गए हैं या हारने की राह में हैं, जैसे कि राजीव चंद्रशेखर जो केरल के तिरुवनंतपुरम सीट से शशि थरूर के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। इसके अलावा अमेठी से स्मृति ईरानी, जो अमेठी और रायबरेली की सीट है, कांग्रेस और गांधी परिवार के लिए प्रतिष्ठा का विषय बना हुआ था। इस बार कांग्रेस और गांधी परिवार ने दोनों ही सीटों को अपने कब्जे में लिया है। बिहार के आरा से आर के सिंह बुरी तरीके से पिछड़ रहे हैं। इसके अलावा बाड़मेर से कैलाश चौधरी भी काफ़ी पीछे चल रहे हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान विदिशा से रिकॉर्ड मतों से जीते हैं। वहीं गांधीनगर से अमित शाह ने भी ज़बरदस्त जीत हासिल की है। दूसरी ओर प्रधानमंत्री का जीत का आंकड़ा इस बार घट गया है। प्रधानमंत्री को वाराणसी में इस बार सिर्फ डेढ़ लाख वोटों से जीत मिली है। ऐसे में कई सवाल उठ रहे हैं। कांग्रेस ये कह रही है कि ये जनादेश मोदी के खिलाफ है, क्योंकि मोदी के चेहरे को रखकर ये चुनाव लड़ा गया था और मोदी को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। लेकिन अब आगे की रणनीति एनडीए की और ख़ास करके BJP की क्या रहने वाली है, ये जैसे जैसे समय बीतेंगे खुलासा इसका होगा। लेकिन बड़ी खबर आपको ये भी बता दें कि कल मॉर्निंग में एनडीए और मोदी कैबिनेट की बैठक होगी। दूसरी ओर खबर ये भी है कि इंडिया गठबंधन की कल शाम में बैठक हो सकती है। शरद पवार एक्टिव मोड में आ गए हैं। वो लगातार कई पुराने सहयोगियों को साधने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इंडिया गठबंधन की सरकार बनाई जा सके।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।